हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel Indian tech studio में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग इंस्टाग्राम पे अपने डिलीट हुए फ़ोटो, वीडियो या स्टोरी को रिकवर कैसे कर सकते हैं, मतलब वापस कैसे ला सकते हैं, इसके बारे में आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। और दोस्तों, यदि आपने भी अपने इंस्टाग्राम पे गलती से या फिर जानबूझकर कोई भी फ़ोटो, वीडियो या स्टोरी डिलीट कर दी है और आप उसे वापस लाना चाहते हैं, रिकवर करना चाहते हैं, तो फिर इस वीडियो को शुरू से लेकर वीडियो को लास्ट तक देखेगा। और वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया सो गाइस वीडियो को लाइक करें, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि आप लोग इंस्टाग्राम पे अपने डिलीट हुए फ़ोटो, वीडियो, स्टोरी को रिकवर कैसे कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम ओपन करना है और इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। ओके, और यहाँ पर दोस्तों आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा नीचे कॉर्नर में प्रोफाइल का। आप यहाँ पर देख सकते हो ये प्रोफाइल का ऑप्शन है, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ओके, और यहाँ पर दोस्तों आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा ऊपर कॉर्नर में थ्री लाइन का। आप यहाँ पर देख सकते हो थ्री लाइन का ऑप्शन है, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। ओके, तो यहाँ पर दोस्तों आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा your activity का, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। ओके, और दोस्तों अब आपको इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है और अच्छे से समझना है, ठीक है ना। और अब देखिए दोस्तों, आपको सिंपली थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करके जैसे आप नीचे लास्ट में आएंगे तो आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पर रिसेंटली डिलीटेड, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, आपने इंस्टाग्राम पे जितनी भी पोस्ट डिलीट की है वह सभी पोस्ट यहाँ पर आ जाएंगी, ठीक है। फिर दोस्तों आपको इसमें दूसरा ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा रील्स का। देखिए रील्स वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे, आपने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पे जितनी भी रील्स डिलीट की है वे रील्स वीडियो यहाँ पर आ जाएंगे, आप देख सकते हैं, ठीक है। फिर दोस्तों आपको इसमें तीसरा ऑप्शन मिल जाएगा स्टोरी का, तो आपने जितनी भी स्टोरी डिलीट की है वह स्टोरी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर ये स्टोरी डिलीट की हुई है और ये यहाँ पर शो कर रही है, ठीक है। तो अब दोस्तों आपको यहाँ पर इन्हें वापस कैसे करना है, यानी कि रिकवर कैसे करना है, तो देखिए दोस्तों अगर आपको किसी भी पोस्ट को रिकवर करना है तो आपको उस पोस्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर पोस्ट ओपन हो जाएगी।
और यहाँ पर देखें दोस्तों आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा थ्री डॉट का, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पर रिस्टोर का। आप देख सकते हो रिस्टोर का ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर दोगे फिर से आपको रिस्टोर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर दोगे तो ये अपडेट हो जाएगा। आपने जो भी पोस्ट यहाँ पर डिलीट की थी वो पोस्ट यहाँ पर रिकवर हो जाएगी, आपकी पोस्ट में ऐड हो जाएगी, ठीक है। इसी तरह से आप यहाँ से रील्स को आप यहाँ से रिकवर कर सकते हैं। देखिए किसी भी रील्स पर क्लिक करेंगे तो रील्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर रील्स ओपन हो जाएगी और यहाँ पर दोस्तों आपको इसमें थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है और इसमें आपको रिस्टोर का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है और रिस्टोर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ से ये रील्स जो है रिस्टोर हो जाएगी, यानी कि रिकवर हो जाएगी, वापस आ जाएगी आपके पोस्ट ऐड में, ठीक है। और अब दोस्तों आपको इसमें यहाँ पर स्टोरी का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। आपने जितनी भी स्टोरी डिलीट की है वह सभी स्टोरी यहाँ पर आ जाएगी। अब दोस्तों आपको जिस स्टोरी को रिकवर करना है, मतलब वापस लाना है, आपको उस स्टोरी पे क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको इसमें एक ऑप्शन मिल जाएगा नीचे कॉर्नर में थ्री डॉट का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको इसमें दो ऑप्शन मिल जाएंगे, डिलीट का और रिस्टोर का। तो हमें यहाँ पर जो स्टोरी है उसको रिकवर करना है, वापस लाना है, तो यहाँ पर हमें डिलीट नहीं करना है, रिस्टोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे फिर से रिस्टोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों स्टोरी रिकवर हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ से किसी भी डिलीट हुई फोटो वीडियो स्टोरी को रिकवर कर सकते हैं, मतलब वापस ला सकते हैं। और दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपकी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपकी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर comment करके जरूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you दोस्तों।